पटना हाईकोर्ट के सभी अधिवक्ता मित्रों को दिनेश एडवोकेट का सादर प्रणाम, नमस्कार। इस वीडियो के माध्यम से आपसे बहुत ही महत्वपूर्ण कुछ बात करनी थी, इसलिए ये वीडियो हम बना रहे हैं लगभग डेढ़ साल के गैप के बाद। आ, सबसे पहले तो आप सबको बधाई दे देते हैं इस बात की कि ललित किशोर का जो भू शासन था पटना हाईकोर्ट में वो समाप्त हो गया। हमारी ही जाति का व्यक्ति जो है सो सरकारी वकील बनेगा, हमारी ही जाति का सब पैनल में कब्जा रहेगा, सब यूनिवर्सिटी में, सब बोर्ड कॉरपोरेशन एजेंसी में हमारी ही जाति का रहेगा। वो गुंडा राज जो है वो समाप्त हो गया। इसके लिए आप सभी को, आप सभी बधाई के पात्र हैं। दूसरा बात, जो हम डेढ़ साल से लगभग प्रोफेशन से कटे हुए हैं, इस दौरान हमने कुछ सब्जेक्ट्स पर काफ़ी चिंतन किया, तो उसी में ये ये सब्जेक्ट हमारे चिंतन का बहुत बड़ा विषय रहा है कि ऐसा क्या है, इसके पीछे क्या कारण है कि दो जातियों के लोग, भूमिहार और लाला जाति के लोग, बिहार जुडिशरी को, पटना हाई कोर्ट को आ, अपना प्राइवेट प्रॉपर्टी समझते हैं। वो अपने आप को बिहार जुडिशरी और पटना हाई कोर्ट का रंगदार और जमींदार समझते हैं। तो उसके रूट में ये बात ये है, मुख्य बात ये है कि सरकारी वकीलों की नियुक्ति में आप देखिएगा, केंद्र सरकार के वकीलों की नियुक्ति हो चाहे राज्य सरकार के वकीलों की नियुक्ति हो, उसमें और हाई कोर्ट जजेस की नियुक्ति में इन दो जातियों को 50 परसेंट या उससे ज़्यादा का शेयर शुरू से मिलता रहा है। हमारा तेईस साल हो गया प्रोफेशन में, उसके पहले भी यही था, हमारे आने के पूर्व भी था, अभी भी यही है। तो इसको समाप्त करने की दिशा में बिहार के माननीय मुख्यमंत्री जी ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया है। अब आपको लगेगा कि ऐसा क्या ये कर रहे हैं मुख्यमंत्री जी। जातीय जनगणना बहुत बड़ा स्टेप है। एक बार उसका फिगर पब्लिक होगा, एक बार उसका डेटा पब्लिक होगा मई के महीने में इस साल, तो सब कुछ बदल जाएगा, 80-20 हो जाएगा। यानी कि S C, S T, O B C और माइनॉरिटी का जो शेयर है सरकारी वकीलों की नियुक्ति में और हाईकोर्ट जजेस की नियुक्ति में, वो बिहार में ही नहीं, बिहार के बाहर भी राष्ट्रीय स्तर पर वो 80-20 हो जाएगा। 80 percent S C, S T, O B C, minority को जाएगा और 20 परसेंट में ही या उससे कम में अपर कास्ट लोगों का शेयर रहेगा। और सामाजिक न्याय के लिए हम हमेशा लड़ते रहे हैं, हमारे पूर्वज लड़ते रहे हैं। हायर एजुकेशन में रिजर्वेशन स्वर्गीय अर्जुन सिंह जी ने दिया ओबीसी को, सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब्स में रिजर्वेशन स्वर्गीय विश्वनाथ प्रताप सिंह जी ने दिया। तो DINESH SINGH उसी धारा में सम्मिलित।